नमस्कार दोस्तों, आज सुबह सुबह एक खबर सामने आई। बताया गया कि जो दिल्ली की Legislative Assembly है, जिसको विधानसभा हम कहते हैं, जैसे कि पिक्चर आप देख सकते हो, वहां पर एक टनल फाउंड किया गया है। जी हाँ, ये दिल्ली की Legislative Assembly से ये जो टनल है वो कनेक्ट करता है Red Fort को। ये आप न्यूज देख सकते हैं, mysterious tunnel reaching Red Fort discovered at legislative assembly. तो इसके बारे में हम डिटेल से समझेंगे कि एग्जैक्टली है क्या, इसका यूज क्या किया जाता होगा और जो इतिहास है Red Fort और साथ ही साथ ये जो Legislative Assembly है कब क्या हुआ था इसके साथ, वो भी मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप यूपीएससी या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं, आपको सिंपली हमारे ऐप को डाउनलोड करना है और वहां पर जाकर आप हमारे जितने भी कोर्सेज हैं उसको अवेल कर पाएंगे। चलिए देखते हैं एग्जैक्टली यहां पर हो क्या रहा है। बेसिकली आज सुबह ही फ्राइडे को जो Delhi Legislative Assembly के ऑफिशियल्स हैं उन्होंने यहां पर एक टनल लाइक स्ट्रक्चर जो है उसको डिस्कवर किया। और जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि ये जो टनल है वो बताया जा रहा है कि विधानसभा और जो Red Fort है उसको कनेक्ट करता है। और इसके बारे में आप देख सकते हो जो Delhi assembly स्पीकर हैं ram niwas goel, उनके द्वारा बयान दिया गया कि अभी कोई बहुत ज्यादा इस secret पैसेज के बारे में पता नहीं चल पाया है, लेकिन कहीं ना कहीं जो ब्रिटिशर्स हैं वो इसका इस्तेमाल करते होंगे। जो फ्रीडम फाइटर्स थे हमारे उस समय, उनको Delhi Legislative Assembly से Red Fort तक ले जाने के लिए और फिर Red Fort से Delhi Legislative Assembly लाने के लिए। अब आप में से कई लोग सोचेंगे कि Delhi Legislative Assembly क्यों लाया जाता था, कि देखिए उस समय, मैं ब्रिटिशर्स के समय की बात कर रहा हूं, एक समय आया था जब इसको कोर्ट में बदल दिया गया था। मैं आपको इसके बारे में जो इतिहास है इसका आगे बताऊंगा, don't worry. लेकिन यहां पर आप देख सकते हो जो स्पीकर हैं Delhi Legislative Assembly के, उनके द्वारा बोला गया कि जब मैं पहली बार 1993 में एमएलए बना था तब यहां पर ऐसी खबरें आ रही थी कि कोई टनल हो सकता है जो कि डायरेक्टली कनेक्ट करता है Red Fort के साथ। तो मैंने इसके बारे में सर्च करने की भी कोशिश की, लेकिन उस समय कोई बहुत ज्यादा क्लैरिटी नहीं मिल पा रही थी। लेकिन यहां पर आप देख सकते हो एएनआई के द्वारा ये पूरा जो पिक्चर्स वगैरह है वो शेयर किया गया था। इस तरह का टनल जो है वो आपका मिला है। और ये टनल बेसिकली बताया गया कि जो असेंबली में जो ग्रीन कलर का कारपेट होता है उसको पील किया गया है। ये आप देख सकते हो, ये आपका कारपेट होगा और यहीं से इसको पील किया गया, तब जाकर इसके बारे में कुछ पता चला है। और ध्यान रखिएगा, ये Legislative Assembly जहां पर आपको पता होगा 70 एमएलए के बैठने की जगह है, वो आपका बना हुआ है। इसके अंदर नहीं, इसके बाहर भी जो राउंड सा एरिया होता होगा वहां पर ये डिस्कवर किया गया है बेसिकली। और साथ ही साथ क्वेश्चन ये आता है कि इस टनल का फ्यूचर क्या होगा, मतलब इसके साथ क्या किया जाएगा। देखिए अभी के लिए इसका जो रिच हिस्ट्री है कोई बहुत ज्यादा तो पता नहीं है, बस यही बताया जा रहा है कि प्रिजनर्स को वहां से वहां तक ले जाया जाता होगा। और क्योंकि बेसिकली आप कह सकते हो जो हमारे फ्रीडम फाइटर्स थे उनको बाहर रोड के माध्यम से शायद नहीं ले जा पाते होंगे, क्योंकि लोगों का यहां पर आक्रोश होता होगा कि हमारे फ्रीडम फाइटर्स को ले जा रहे हैं, तो इसकी वजह से ये टनल का इस्तेमाल ये लोग करते होंगे। तो ये बोला गया है अभी के लिए ऑफिशियल्स के द्वारा कि ये जो टनल है इसको हम फर्दर डिग नहीं करेंगे, इसको और ज्यादा नहीं खोदा जाएगा।
क्योंकि यहां पर बताया जा रहा है कि ऑलरेडी जो इसका रास्ता है वहां पर मेट्रो के प्रोजेक्ट्स ऑलरेडी चालू हो चुके हैं, सीवर इंस्टॉलेशंस लग चुका है, तो फर्दर इसको डिग करना कहीं ना कहीं सही नहीं होगा। अगर delhi assembly से Red Fort का अगर आप नॉर्मल रास्ता देखोगे तो साढ़े पांच किलोमीटर के आसपास है, जिसमें 10 से 15 मिनट लग जाता है। आ, मैं आपको मैप भी दिखाता हूं। बेसिकली ये जो पूरा एरिया आप देख रहे हो ना, ये दिल्ली का मैप है, ये नदर्न साइड का मैं आपको दिखा रहा हूं। और नदर्न साइड में आप देखोगे तो आपको पता होगा जो दिल्ली जो विश्वविद्यालय है, नॉर्थ कैंपस जिसको आप कहते हैं, ये आपको यहां पर देखने को मिलेगा, ये जो मैं मार्क कर रहा हूं। और यहां पर जो मेट्रो है वो आप देख पाएंगे, एक तो कश्मीरी गेट वाला ये जो रेड लाइन है वो गुजर रहा है यहां से, और फिर इसी को क्रॉस करता है येलो लाइन वाला, ये जो आप देख रहे हो ना, जो दिल्ली विश्वविद्यालय जाता है, सिविल लाइन वाला जो रोड आप देख रहे हो, जो लोग दिल्ली में रहते हैं I am sure उनको पता होगा इस तरह से। तो यहाँ पर Delhi Legislative Assembly है, ठीक है, उसी के पास जो विश्वविद्यालय है नॉर्थ कैंपस वो आपको देखने को मिलेगा। यमुना रिवर यहाँ से बह रही है और इसी के जस्ट करीब यहाँ पर आप देख सकते हो यह है आपका Red Fort, ठीक है। तो यहाँ पर आपका Red Fort है, तो करीब साढ़े पांच किलोमीटर का डिस्टेंस है, तो इसी को टनल बेसिकली यहां पर कनेक्ट करता है। और जैसा कि आप देख पा रहे होंगे मेट्रो के प्रोजेक्ट्स हैं, सीवर वगैरह आपके बन गए होंगे, तो कहीं ना कहीं इसको खोदना इसीलिए सही नहीं लग रहा है। तो जब खोदा नहीं जाएगा तो इसके अलावा इसको क्या किया जाएगा, बताया गया है कि अगले इंडिपेंडेंस डे तक, जो हमारा सेवेंटी सिक्स्थ इंडिपेंडेंस डे आएगा अगले साल फिफ्टींथ ऑफ अगस्त, यहां पर इसको फर्दर रिफर्बिश किया जाएगा टनल को और पब्लिक के लिए खोल दिया जाएगा, ऐसा यहां पर प्लानिंग चल रही है, बताया जा रहा है। लेकिन क्वेश्चन अब ये आता है इसका सिग्निफिकेंस क्या है। देखिए हम इसका सिग्निफिकेंस कुछ यूं समझ सकते हैं कि इसकी जो डिस्कवरी हुई है वो हमें वापस से याद दिलाती है कि जो ये मुगल एरा का कॉम्प्लेक्स था, Red Fort जो बनाया गया था, उसको किस तरह से ब्रिटिशर्स के द्वारा इस्तेमाल किया जाता था पॉलिटिकल प्रिजनर्स के लिए। यहां पर एक प्रकार से आप कह सकते हो एक सिंबल है ऑपरेशन का जो हमारे इंडियन फ्रीडम फाइटर्स के को, को सफर करना होता था उस पर्टिकुलर पीरियड में। और साथ ही साथ इस डिस्कवरी की वजह से एक कहते हैं ना जो इंटरेस्ट आ जाता है, वो यहां पर इंटरेस्ट ज्यादा जग गया है लोगों में, और इसके ऊपर फर्दर रिसर्च करने की कोशिश की जाएगी कि ये जो पर्टिकुलर कॉलोनियल बिल्डिंग है उसमें और क्या-क्या चीजें हो सकती हैं और कहां-कहां से टनल जो है बाकी रास्ते में जाता होगा, इसको लेकर फर्दर यहां पर अब रिसर्च किया जाएगा, क्योंकि ये जो डिस्कवरी की गई है ऐसा बताया जा रहा है। इनफैक्ट मैं आपको एक और चीज बताऊं तो आ, शायद चार पांच साल पहले भी 2016 में भी इस तरह की खबरें आई थी कि यहां पर इस तरह का जो टनल है वो डिस्कवर हुआ है, लेकिन वापस से अब यहां पर ये जो टनल है वो डिस्कवर किया गया है। जहां तक Delhi Legislative Assembly की बात है, मैं आपको बताया ना कि ये कोर्ट की तरह इस्तेमाल किया जाता था। देखिए इसको बनाया गया था 1912 में, 1912 में, और आपको पता होगा कि उस समय जो कैपिटल है भारत का ब्रिटिशर्स टाइम में, उसको शिफ्ट किया गया था 1911 में, कैलकाटा से शिफ्ट करके दिल्ली लाया गया था। तो पहले अगर आप देखोगे तो ये जो बिल्डिंग है इसको डिजाइन वगैरह आप देख सकते हो थॉमस के द्वारा किया गया, और स्टार्टिंग में इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल के तौर पर इसका इस्तेमाल किया जाता था। फिर आगे चलकर जो सेंट्रल Legislative Assembly है 1919 के बाद जो एक्ट आया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919, उसके बाद इसको सेंट्रल Legislative Assembly के तौर पर इस्तेमाल किया जाता था। क्यों किया जाता था? क्योंकि देखो कैपिटल तो शिफ्ट हो गया था दिल्ली, लेकिन अभी भी जो संसद है, जो पार्लियामेंट हाउस आज, आज के डेट में आप देखते हो, वो बनकर तैयार नहीं हुआ था। ये बनकर तैयार हुआ 18 जनवरी 1927। तो 18 जनवरी 1927 को सेंट्रल Legislative Assembly, ये दिल्ली वाला जो असेंबली है वहां से शिफ्ट करके पार्लियामेंट हाउस शिफ्ट कर दिया गया था। आ रहा है समझ में? और इसी की वजह से 1927 के बाद ये जो Delhi Legislative Assembly है इसको कोर्ट बना दिया गया था। एक प्रकार से न्यायालय की तरह इसको इस्तेमाल किया जाता था। और इसी की वजह से, क्योंकि जो, जो आपका Red Fort है उसको प्रिजन की तरह इस्तेमाल किया जाता था, ये कोर्ट था, और इसी की वजह से यहां पर जो टनल है वो बनाया गया था। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। और, और आगे चलकर आजादी के बाद आपको पता है कि जो दिल्ली है उसको टाइप सी स्टेट में रखा गया था। देखो स्टार्टिंग में जब आजादी हुआ था तो अलग अलग type A, B, C, D इस तरह से स्टेट्स को बांटा गया था। फिर आपको पता है स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन आया, उसके बाद यहां पर इसको यूनियन टेरिटरी बना दिया गया दिल्ली को, फिर वहां पर काउंसिल वगैरह होता था। और फाइनली जाकर 1991 में आपको याद होगा कि सिक्सटी नाइन्थ अमेंडमेंट आया था और फिर दिल्ली को एक प्रकार से union territory with legislative assembly बनाया गया और उसके बाद से आपको ये Legislative Assembly की तरह इस्तेमाल किया जाता है। तो ये अभी तक जितना भी न्यूज था मैंने आपको बता दिया है। जाने से पहले एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपके लिए। अब जब हम ब्रिटिशर्स टाइम की बात करें तो आपको पता है उस समय बहुत सारे कानून लाए गए थे, एक्ट लाए गए थे, राइट। तो कौन से एक्ट के तहत भारत में ब्रिटिशर्स के द्वारा पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट लाया गया? जो पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट हम देखते हैं उसको कौन से एक्ट के तहत लाया गया था ब्रिटिशर्स के द्वारा, ये आपको बताना है। इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं, आप जाकर यहां पर जो है प्ले कर सकते हैं स्टोरीज में। और साथ ही साथ अगर आपको पीडीएफ चाहिए इसका तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ यूपीएससी या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं, सिंपली आपको हमारे ऐप को डाउनलोड करना है। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.